असलाम अलेकूम वेलकम बैक टुन फोर्टू दोस्तो आज की इस वीडियो में आपके साथ एक जबर्दस्त वेबसाइट शेयर करने जा रहा हूँ जिसके मतलब से आप लोग अपने डाकुमेंट्स के साथ चैट कर सकते हैं बेसिकली एक PDF-related साइट है इसका नाब है Light PDF इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जेगा वहाँ पर क्लिक करके आप लोग इस वेबसाट पर आसकते हैं तो यहाँ पर आप लोग अपने जो डाकुमेंट्स हैं PDF फाइल्स हैं वर्ड डाकुमेंट्स हैं आप लोग उनके साथ चैट कर सकते हैं जैसा के आप लोग किसी human से बात कर रहे हों, आप लोग बिलकुल उसी तरह इससे बात कर सकते हैं, अपनी documents के साथ उससे question पूर सकते हैं, और जो भी information होगी वो आपको बताएगा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर इसके काफी और भी features हैं, जैसा के आप PDF to world में जो आपकी files होंगे, इसको convert कर सकते हैं, AI for documents, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे, क्या आप लोग आप इन documents के साथ किस तरह चैट कर सकते हैं, इसके वाद से आप लोग आपनी PDF files को edit भी कर सकते हैं, OCR का option मुझूद है, जिसका मतलब है, अगर आपके पास को scan, images ह files हैं, उसको भी आप लोग edit कर सकते हैं, उसके बाद है compressed PDF file और merge PDF का option भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, तो चलिए बात करते हैं कि आप लोग आपने documents के साथ किस तरह chat कर सकते हैं, यहाँ पर chat with documents के बटन पर click करें, उसके बाद आपके सामने इस तरह का page आजएगा, chat with any documents, summarize and get answers from your files, GPT-4, multi documents, chat, OCR, follow-up questions, इसके लाब यह PDF, Word, Excel, PowerPoint, EPUB, Text वगयरा की जो files हैं, उनको यह support करता है, तो यहाँ पर upload documents के बटन पर click करें, आप लोग यहाँ पर document को upload कर सकते हैं, यहाँ पिर आप लोग की CB URL को यहाँ पर paste कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं अपनी document को open कर लेता हूँ, यहाँ पर यह इसको analyze करेंगे, यहाँ पर कुछ seconds लगेंगे और यह open होजेगा page, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर इसने जोसकी summary है, वो त्यार करके दे दी है, उसके नेचे कुछ questions हैं, उसी से related, जो आप लोग इसे पूछ सकते हैं, यहाँ पर मेरे पास वो document है, जो के मैंने upload किया था, तो चलिए इससे यहाँ पर कुछ questions पूछते हैं, इसने जो questions generate किये हैं, आप लोग उस पर भी क्लिक करके यहाँ पर answer हसल कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि यह answer Google करेगा, बलके जो आपकी document file होगी, यह उसी से answer आपको find करके देगा, तो यहाँ पर मैं कुछ इससे questions पूछता हूँ, इसी तरह से आप लोग आपने documents से जो questions होंगे वो पूछ सकते हैं, तो इसी तरह से आप लोग answer हसल कर सकते हैं, यहाँ पर new chat का button भी मुचूद है, आप लोग new chat भी open कर सकते हैं, और आपकी जो previous chat history होगी, वो भी save रहेगी, tell me the team members, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसने team members मुझे बता दिये हैं, team members Sally in form of table, तो आप लोग इस तरह से answer इससे पूर सकते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसने जो table की form में मुझे answer दिया है, सबी team members की sales ने मुझे बताई है, तो आप लोग इस तरह से आप लोग अपनी question पूर सकते हैं, document से chat कर सकते हैं, जैसा कि आप लोग किसी human से chat करें हो, तो इस तरह से अगर आपके पास lengthy documents हैं, आपके पास read करने का time नहीं, तो आप लोग इससे question पूर सकते हैं, अपनी exam की त्यारी कर सकते हैं, आप लोगों को बहुत ही help मिलेगी इससे, तो यहाँ पर आपको जो previous chat होगी, वो भी save रहेगी, कब मुझे मीद आपको आज की वीडियो पसंद रही होगी, इस वीडियो को प्लीज लाइक, मेंट और शेयर जूर करें, कोई भी question नहीं हो तो comment section में पूछी, ऐसे और वीडियो के आप मैंचान को सब्सक्राइब करें, मिलते हैं को यह वीडियो में, तब तक के लिए